नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, कई तरह के हजारों यूट्यूब यूट्यूबर हैं, डॉक्टर हैं, वैद्य हैं, बड़े अच्छे अच्छे वीडियो डालते हैं, लेकिन बहुत सारे बीमारियों से बचने के तरीके बताते हैं या आ, बहुत सारा डिटेल में बताते हैं। लेकिन मैं आज आपको तीन जहरों के नाम बताऊंगा। वो तीन जहर कौन से हैं और एक जहर जो है वह लगातार बच्चों को भी दे रहे हैं, खुद भी खा रहे हैं और वो आप अनजाने में कर रहे हैं। दोस्तों, हमारे आयुर्वेद के अंदर तीन जहर जो बताए गए हैं वो है नमक, मैदा और चीनी। दोस्तों, मेरे पिताजी एक किराने की शॉप थी बहुत पहले, और जब हम छोटे-छोटे थे तो सिर्फ गुड़ जो होता था, जो आजकल हम ढेले वाला खाते हैं, वो उस वक्त भैंसों को दिया करते थे। लेकिन जिस गुड़ को आदमी खाते थे उसको बर्फी की तरह उसकी शेप कटी होती, उसको बर्फी गुड़ बोलते थे। उसका नाम ही बर्फी गुड़ था क्योंकि बर्फी की तरह उसको काटा जाता था। फिर आती थी शक्कर। शक्कर भी काले, मतलब जैसे मतलब हल्का ब्राउन रंग बोल सकते हैं, उस रंग की आती थी। लेकिन थोड़ा वो मॉडिफाइड हुई तो जैसे फिर हल्दी की तरह भुरभुरी ऐसी शक्कर आने लगी। उसके बाद दोस्तों चीनी आती थी, वो थी ब्राउन शुगर, यानी कि उस रंग, उसका रंग होता था भूरा। तो जो थोड़ा पैसे वाले थे वो उस सक, उस चीनी का प्रयोग करते थे और मैक्सिमम लोग वैसे चाय में गुड़ या शक्कर का ही प्रयोग करते थे। हाँ, कोई ख़ास मेहमान आ जाता था तो फिर उस ब्राउन शुगर का इस्तेमाल किया जाता था। वो ब्राउन शुगर नहीं नशे वाली, ये उसका नाम ही उस वक्त ब्राउन शुगर था क्योंकि उसका रंग भूरा होता था। तो जब ये चीज़ें होना शुरू हो गई, उसके बाद दोस्तों आ गई सफ़ेद चीनी, शुगर। जो सफ़ेद चीनी है दोस्तों, हमें याद है अच्छी तरह के हमें बचपन में उस चीनी को नहीं खाने देते थे और हमारे फादर साहब या दूसरे जो दादा दादी थे कि इससे हार्ट खार बीमारी हो जाती है। वो उस वक्त ये नहीं बोलते थे कि प्रमेह रोग हो गया है, हो जाता है, इससे शुगर हो जाती है या डायबिटीज़ हो जाती है। हार्ट खार का उनका मतलब था कि शुगर हो जाती है।
जो पुराने जो उनकी लैंग्वेज थी उसको हार्ड खार यानी कि हड्डियों को खारने की ये चीज़ है चीनी। और आप समझ सकते हैं कि जिस आदमी को शुगर हो जाती है उससे फिर जैसे बहुत सारा क्या बोलते हैं वीर्य वगैरह निकलना शुरू हो जाता है, धात वगैरह कई तरह की समस्या होती है, तो उसको हड खार की बीमारी कहते थे। इस करके बच्चों को चीनी नहीं दी जाती थी। और जहाँ तक पिछला मैंने वीडियो डाला कि समुद्री नमक की बजाय हिमाचल में प्रदेश में एक स्पेशल गुम्मा नामक नमक होता है, उसका प्रयोग जो ज़्यादा होता था। और अब उस जहर को चीनी वाले हम जहर को कैसे दे रहे हैं? नंबर वन, चाय के रूप में, चाय में चीनी डाल रहे हैं, दूध में चीनी डाल रहे हैं। आपकी जितनी भी बिस्कुट, फिर आपकी जैसे मिठाइयों की दुकान है, बिस्कुट से लेकर के, चॉकलेट से लेकर के, टॉफ़ी से लेकर के, आइसक्रीम से लेकर के, या कोई भी आप मीठी चीज़ खा रहे हैं, उसके अंदर शुगर वही सफ़ेद शुगर है जो आपके लिए, आपके बच्चों के लिए जहर है। दूसरे नंबर पर आता है दोस्तों नमक। तो मैंने नमक के बारे में पहले कह दिया है कि जब भी यूज़ करें सेंधा नमक यूज़ करें। और तीसरा जहर है दोस्तों वो है मैदा। और आजकल के बच्चे ना चाहते हुए भी, या आजकल की माताएं बच्चों को बर्गर लगाओ, बर्गर आओ, बर्गर खाओ, हमें ले आओ, या फिर आजकल मोमो चले हैं, तो ये सारी मैदे की बनी हुई चीज़ें होती हैं। तो ये दोस्तों आने वाले समय के अनुसार ये जहरी हमारे शरीर में जहर का काम कर रही है, हमारे रोगों को उत्पन्न कर रही है। लेकिन मैं स्पष्ट रूप से कहना चाहता हूँ कि बच्चे तो चाहे वो लड़का है चाहे लड़की है, इसको तो खाएंगे, लेकिन जो माताएं हैं वो भी इनको खुली छूट देती हैं और ख़ुद भी खाती हैं। माताएं बहनें मुझे यहाँ क्षमा करें, मैं बहुत कड़वी बात बोल रहा हूँ कि अपने बच्चों को ये चीज़ें कम से कम प्रयोग में दें, चाहे वो नमकीन बिस सॉरी मीठा बिस्कुट ही है, क्योंकि बिस्कुट जो है, जो बिस्कुट होते हैं बाज़ार में, चाहे बेकरी का, का ही है, उसमें भी सफ़ेद चीनी का प्रयोग होता है। तो इन चीज़ों से बचिए ताकि आपके बच्चे जो हैं वो स्वस्थ रहें, आप भी स्वस्थ रहें, क्योंकि ये ये बेस होता है किसी भी बीमारी को लगने का कारण होता है। बिना कारण के कोई भी बड़ा रोग या छोटा मोटा रोग नहीं लगता है। मौसमी बीमारी जो है, ठंड हो गई, भीग गया कोई, तो वो तो हो जाता है कि सर्दी जुकाम खांसी सभी को हो जाता है।
लेकिन जब जानबूझ करके आप लोग इस तरह के काम करेंगे, इस तरह से आपका खान पान होगा, तो निश्चित तौर पर आप बड़े रोग को अपने शरीर में पैदा करने वाले हैं, अपने बच्चों के अंदर उस रोग को लाने वाले हैं, जिसके लिए फिर आपको उम्र भर के लिए हॉस्पिटलों में चक्कर लगाने पड़ेंगे, उम्र भर के लिए आपको दवाइयाँ खानी पड़ेगी। तो दोस्तों, इस कड़वी वीडियो के साथ मैं अब सभी माता बहनों बहनों से या सभी दोस्तों से निवेदन करूंगा कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।